हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope भाई हमेशा की तरह आप लोग गर्दा उड़ा रहे हो। और आपने वोट किया भाई इन तीनों फ़ोन्स का कंपेयर चाहिए था, तो भाई थोड़ा महंगा कंपेयर लेके आए हैं। वैसे महंगा का बात करें तो यहाँ पे सबसे महंगा जो आईफोन है, इतना महंगा है कि भाई दो दो आपको एक्स हंड्रेड प्रो हो जाएगा उस प्राइस पे। पाँच सौ बारह जी बी अगर वेरिएंट का हम देखेंगे तो अस्सी हज़ार का आता है वीवो, और यहाँ पे एक लाख सत्तर हज़ार का आता है एप्पल। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ आप माइंड में रख के चलना कि यहाँ पर अगर वीवो थोड़ा सा कम भी परफॉर्म करे तो कहते हैं ना हम लोग के यहाँ दूध भात। तो इन तीनों फ़ोन्स को कंपेयर करने वाले हैं और देखने ये वाले हैं कि तीनों फ़ोन्स में से आज गर्दा कौन उड़ाने वाला है। वैसे अगर आपको कोई भी फ़ोन इसमें से परचेस करना है तो आप जा सकते हो Trycon digital Boring Road Verma centre में। और यहाँ पे हम लोग बात करते हैं भाई डिस्प्ले का, क्योंकि भाई तीनों फ़ोन का डिस्प्ले जो है टॉप नॉच है। आउटडोर विजिबिलिटी में ऐसा कुछ हमको कहीं भी किसी फ़ोन में कंसर्न नहीं दिखा, बस वीवो जो है बहुत बड़ा ब्राइटनेस जो है अपना डाउन कर ले रहा था। लेकिन ये भी है कि ठंड का वेदर है, हम लोगों ने गर्मी के वेदर में थोड़ा ट्राई किया था तो आईफोन जो अपना ब्राइटनेस जो है डाउन करता है। सैमसंग का भी कुछ बता नहीं सकते हैं क्योंकि ठंड के वेदर में है, जब गर्मी आएगा तब उसका बताएंगे। तो अगर पीक ब्राइटनेस की बात करें ऑन पेपर तो वो वीवो देता है एच डी आर मोड में तीन हज़ार नीट्स, सैमसंग जो है ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड नीट्स है और एप्पल जो है दो हज़ार नीट्स है। सारे फ़ोन्स ऐसे ब्राइट फील होते हैं, हम इस चीज़ में हम किसी को ये नहीं बोलेंगे कि भाई ये बेस्ट है। तो अगर बात करें भाई बैटरी का, तो यहाँ पे बैटरा सिर्फ और सिर्फ आपको वीवो में मिलता है फिफ्टी फोर हंड्रेड मिली का। बॉक्स में आपको एक सौ बीस वाट का चार्जर भी मिलता है, भले ही ये फ़ोन सबसे सस्ता हो, कवर भी साथ में दे देता है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी सैमसंग में देता है, फोर्टी फाइव वाट का सपोर्ट है, और एप्पल भाई फोर्टी फोर हंड्रेड मिली का बैटरी है, पी डी टू पॉइंट जीरो ये सपोर्ट करता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे बैटरी के मामले में डेफिनेटली चूज करने वाले हैं वीवो को। एंड में आपको बताने वाले हैं कि बैटरी जो है सबसे ज़्यादा किसका बचता है। वैसे अगर फीचर्स का बात करें तो फीचर्स का तो वैसे ज़्यादा कुछ हम लोग बात नहीं करते हैं, कैमरा के बारे में ही बात करते हैं। बट आपको ये बता दें कि ए आई जब से सैमसंग में आया है तो वो नेक्स्ट लेवल भाई हम लोगों ने जितना यूज़ किया है ये काम करता है। ए आई कॉलिंग, जिसमें कि आप भाई आप हिंदी में बात करो, ट्रांसलेट करके इंग्लिश में दूसरे साइड सुनाएगा, दूसरे साइड वाला अगर इंग्लिश में बात कर रहे हैं तो ट्रांसलेट करके हिंदी में इधर बात करता है। फिर ए आई एडिटिंग है जिसमें फ़ोटोज़ को रिप्लेस कर सकते हो, किसी और जगह हटा सकते हो। तो ये सब चीज़ काफ़ी इन्हेंस किया है, फोटो को बड़ा कर सकते हो बिना किसी रिजोल्यूशन को कम किए हुए। और ए आई के थ्रू आप किसी चीज़ को सर्च भी कर सकते हो, नॉर्मल सा सर्किल बनाना है चारों तरफ, वो सब चीज़ कर सकते हो। तो ये सब चीज़ जो है सैमसंग का काफ़ी नेक्स्ट लेवल लेके गया है सैमसंग को। और ये ए आई जो है कहीं ना कहीं फोटोज़ वगैरह में डेफिनेटली काम करता है, जितना हम लोगों ने टेस्ट किया है। किसी भी वीडियो में से आप नॉर्मल वीडियो है, ten eighty P thirty F S का वीडियो है, यहाँ पे हम प्ले कर, प्ले करते हैं तो ये होल्ड करेंगे जैसे ही तो ये अपने आप स्लो मोशन बना के ये प्ले करता है और ये काफ़ी अच्छा फ्रेम रेट जनरेट करता है। वैसे इस वीडियो में हम लोग ट्राई कर रहे हैं कि फोकस करें उन्हीं सब चीज़ों को जिसमें हम कंपेयर करें, और अगर आपको इसके बारे में कुछ डिटेल्ड सब कुछ जानना है तो हम लोगों ने इस तीनों फ़ोन्स का डेडिकेटेड रिव्यू बना के रखा है, वो आप जाके देख सकते हो। इस वीडियो को बनाने के लिए पीछे काफ़ी मेहनत किया है, दो तीन दिनों से हम लोग ठीक से सोए नहीं है। एंड S24 Ultra का जो रिस्पॉन्स था आप लोगों का बहुत ही तगड़ा वाला आया था, एकदम आप लोगों ने मिलकर गर्दा उड़ा दिया। और आप लोगों को क्या करना है, आगे भी गर्दा उड़ाना है, सब्सक्राइब और कमेंट शेयर करके। तो यहाँ पर अगर Instagram पर आप फोटोज़ वीडियोज़ लेने जाते हो तो इस जगह पर भाई अल्ट्रा वाइड का सपोर्ट वीवो में नहीं है, लेकिन वीवो में हम लोगों ने जब जूम किया तो देखा कि टेलीफोटो लेंस काम कर रहा है। सैमसंग में हम लोग को अल्ट्रा वाइड का सपोर्ट है और पहला वर्ल्ड का पहला फ़ोन है जो वो H D R videos record कर सकता है Instagram पे और जूम करने के बाद जूम लेंस में भी चेंज हो रहा है। एप्पल जो है अल्ट्रा वाइड का सपोर्ट देता है, नॉर्मल मोड में जाता है, लेकिन हम लोगों ने ये देखा कि भाई जूम करने के बाद वो टेलीफोटो लेंस में स्विच नहीं कर रहा था। तो सबसे पहले अगर हम लोग कैमरा ओपन करते हैं तो सारे ही फ़ोन में आप देख सकते हो, यहाँ पे वीवो में point six X, one X, two X, four point three X, ten X का टॉगल है। सैमसंग में हम लोग को point six X, one X, three X, five X, ten X का टॉगल है और एप्पल में point five X, one X, two X, five X का है। हम लोग वीवो में जैसे वो टैप करेंगे किसी भी लेंस में तो वो फोकल लेंथ चेंज करता है, ठीक वैसे ही एप्पल में भी आपको ये फीचर मिल जाएगा। सैमसंग में ऐसा कुछ नहीं है, नीचे अलग अलग टॉगल्स आपको दिया हुआ है, हंड्रेड एक्स तक का जूम यहीं से कर सकते हो आप। वीवो में भी कुछ ऐसा ही है, आप इस, इसको स्लाइड करके कर सकते हो। और एप्पल में भी। वीवो में हम लोग को टी स्टार कोटिंग मिल जाता है जो कि रिफ्लेक्शन और शैडोज़ वगैरह को थोड़ा बेटर इनहेंस करता है। तो प्राइमरी कैमरा का अगर बात करें तो 50 मेगापिक्सल हम लोग को वीवो में है और ये सबसे बड़ा सेंसर है, वन इंच का सेंसर, एफ वन पॉइंट एट मिलता है यहाँ पे, वह ये सारे कैमरा में मिल जाता है। सैमसंग में 200 मेगापिक्सल का सेम वही सेंसर आपको मिल जाता है। ऐसा तो बोला जा रहा है कि भाई सेंसर अपग्रेड हुआ है, बट हमको कुछ ऐसा फील नहीं हुआ है। एफ वन पॉइंट सेवन अपर्चर वाला ये one by one point three inch का सेंसर है। और अगर एप्पल का बात करें तो भाई ये भी 48 मेगापिक्सल का सेंसर है और ये काफ़ी अच्छा सेंसर है, one by one point two eight inch का। यहाँ पे भी आपको अपर्चर जो है वन पॉइंट एट अपर्चर मिल जाता है ऑटो फोकस के साथ। तो अब इन सारे फ़ोन्स का हम लोग शटर लैग देखते हैं कि भाई कौन सा फ़ोन जो है शटर लैग में थोड़ा सा बेटर परफॉर्म करता है। तो वन टू थ्री स्टार्ट। तो भाई सारा ही फ़ोन बहुत इम्प्रूव हो चुका है शटर लैग के मामले में। तो भाई टोटल फ़ोटो सिलेक्शन जो है यहाँ पे 45 वीवो में और 47 सैमसंग में। भाई सरप्राइजिंग है कि बस 23 फ़ोटो ही एप्पल में आ पाया। ये दोनों फ़ोन्स जो है पहले से काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर चुका है, ये बोल सकते हैं। पहले के फ़ोन्स में बहुत स्लो था शटर लैग सैमसंग और वीवो में। तो फोटोज़ आप यहाँ पे देख सकते हो। सबसे पहले जो है आपको ये लगेगा कि वीवो में कलर्स जो है बूस्टेड है, तो उसके लिए आप जाइस मोड ऑन कर लो। और सैमसंग में जो आप ये चीज़ ध्यान रखना कि प्री रिलीज सॉफ्टवेयर है, तो अभी इसका अपडेट्स आएगा तो और बेहतर होगा इसका कलर्स वगैरह, डायनेमिक रेंज वगैरह। लेकिन अभी भी हम लोगों ने देखा सैमसंग बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहा था। हम लोगों ने जब क्रॉप किया कुछ कुछ फोटोज़ में तो आप देख सकते हो सबसे अच्छा डायनेमिक रेंज शैडोज़ वाले पार्ट में और शार्पनेस सबसे ज़्यादा अच्छा हमको सैमसंग में दिखा था। और वीवो का बड़ा सेंसर जो है उसकी वजह से आप यहाँ पे नेचुरल ब्लर है वो आप देख सकते हो। वैसे वीवो फेस वेस चिकना करता है, ये चीज़ आप ध्यान रखना। सॉफ्ट भी करता है फोटोज़ को कभी कभी पे। और ये मैक्सिमम रिजोल्यूशन 200 मेगापिक्सल सैमसंग का, बाकी दोनों का पचास अड़तालीस मेगापिक्सल में है। तो वहाँ पे भी सैमसंग जो है सबसे शार्प है, सेकंड पे वीवो है और थर्ड पे जो है एप्पल है। यहाँ पे लो लाइट में भी अगर फोटोज़ देखोगे तो वीवो का भाई क्या ही कहना, मतलब लो लाइट में तो ये फ़ोन जो है बहुत ही बढ़िया परफॉर्म करता है। सैमसंग जो है इस जगह पे थोड़ा सा स्ट्रगल करता हुआ दिखा, एप्पल भी शैडोज़ वाले पार्ट में स्ट्रगल करते दिखा। इस जगह आप देखोगे तो सैमसंग में एक चीज़ जो हमको दिखा कि भाई वो डार्क सर्कल आप देख सकते हो, भाई सर्कल बन चुका है वहाँ पे।
और एक्सट्रीम डार्क में आप जैसे जैसे जाओगे तो यहाँ पे वीवो जो है अपना मैजिक दिखाता है, बड़ा सेंसर का एडवांटेज दिखाता है। शार्पनेस जो है सैमसंग का भी बहुत बढ़िया था। एप्पल में हर फोटो में आपको शैडो में नॉइज़ दिख जाएगा। और एप्पल का एक और चीज़ जो है फ्लैश अभी भी हमको लगा कि और बेहतर हो सकता था। इस मामले में सैमसंग हमको सबसे बेस्ट लगा। तो हम डिफ़ॉल्ट सेटिंग में सारा फोटोज़ वीडियोज़ ले रहे हैं। तो वीवो में आप अगर आपको डिफ़ॉल्ट सेटिंग चेंज करके थोड़ा नेचुरल कलर चाहिए तो टेक्सचर्ड मोड या नेचुरल मोड आप यूज़ कर सकते हो। टेक्सचर्ड मोड भी नहीं, आप बोलेंगे नेचुरल मोड यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैक्रो शॉट्स लेने का ऑप्शन है। वीवो इकलौता फ़ोन है जिसमें आपको अल्ट्रा वाइड पे भी मैक्रो है, जो टेलीफोटो लेंस है उसमें भी मैक्रो मिल जाता है। तो अगर अल्ट्रा वाइड का बात करें तो इस जगह भाई वीवो में 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिल जाता है और ये जे एन वन सेंसर है जो कि काफ़ी सक्सेसफुल सेंसर है और ये सेंसर साइज भी काफ़ी बड़ा है और इसका अपर्चर भी 2.0 है, तो वो बाकी दोनों फ़ोन से थोड़ा सा लार्जर सेंसर है। बाकी दोनों फ़ोन में बारह मेगापिक्सल का ऑटो फोकस वाला अल्ट्रा वाइड मिलता है। वैसे ये तीनों फ़ोन जो अल्ट्रा वाइड पे है मैक्रो सपोर्ट करते हैं। तो अल्ट्रा वाइड के फोटोज़ में भी कुछ वैसा ही कलर साइंस था। वीवो जो है आपको कॉन्ट्रास्टी फोटोज़ देता है, ready to go social media photos दे देगा। सैमसंग और एप्पल जो है थोड़ा नेचुरल साइड में रखने का ज़्यादा कोशिश करता है। वाइडर व्यू सबसे ज़्यादा आपको एप्पल में ही मिलने वाला है और सैमसंग भी काफ़ी पहले से हम बोलेंगे कि इंप्रूव ही किया है इस जगह पे। और यहाँ पे डायनेमिक रेंज आप देख सकते हो, वीवो का कितना तगड़ा डायनेमिक रेंज है। सेकंड में सैमसंग है, ये और बेटर होगा। और भाई एप्पल यहाँ पे स्काई को पूरा ब्लोन आउट कर चुका है। तो यहाँ पे हम क्लियरली एक चीज़ तो बोल सकते हैं कि डायनेमिक रेंज के मामले में वीवो जो है पहले से कितने ज़्यादा इंप्रूव किया है एक्स नाइन्टी सीरीज से, वो आप देख ही सकते हो। शार्पनेस और डिटेलिंग में हमको सबसे बेस्ट जो है सैमसंग लगा है। एप्पल के हर फोटो में आपको शैडोज वाले पार्ट में नॉइज़ दिख जाएगा। वीवो जो है थोड़ा सा सॉफ्ट करता है कभी कभी फोटोज़ को, लेकिन सैमसंग जो है कंसिस्टेंट रिजल्ट जो है दे पाता है। यहाँ पे ब्लूइश स्काई जो है वीवो में दिख रहा होगा, आप नेचुरल मोड यूज़ करोगे तो ऐसा नहीं दिखेगा। लेकिन लो लाइट में जितना जितना भी फोटोज हम लोगों ने लिया था, वीवो का फोटो जो है सबसे ज़्यादा शार्प और डिटेल्ड निकल के आता है। और जो फ्लेयर्स है वो भी बाकी दोनों फ़ोन से काफ़ी ज़्यादा कम है। टी कोटिंग के चलते ये थोड़ा होता है। लेकिन भाई सैमसंग में एक और नेगेटिव पॉइंट है कि भाई अल्ट्रा वाइड पे आप अभी भी फ्लैश नहीं यूज़ कर सकते हो, ये बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट हम कह सकते हैं। अगर मिड टेलीफोटो की बात करें तो वो सिर्फ और सिर्फ सैमसंग में है दस मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फोर अपर्चर वाला ओ I S के साथ three x optical zoom lens. बाकी दोनों फोन्स में थ्री एक्स का कुछ ऑप्शन आपको मिलता नहीं है। तो अगर मैक्सिमम टेलीफोटो की बात करें तो वीवो में मिलता है फिफ्टी मेगापिक्सल का ओ I S के साथ एफ टू पॉइंट फाइव अपर्चर वाला हंड्रेड एम एम का पोर्ट्रेट लेंस, टेलीफोटो लेंस आप बोल सकते हो। काफ़ी तगड़ा लेंस है भाई ये, काफ़ी बड़ा सेंसर है इसका और काफ़ी अच्छा फोटोज़ भी क्लिक किया। सैमसंग में जो है इस बार चेंज किया गया है, टेन एक्स को घटाकर फाइव एक्स किया गया है। लेकिन हम लोगों ने इसका रिव्यू देखा था, उसमें देखा था कि भाई काफ़ी अच्छा ये परफॉर्म किया था। तो फाइव एक्स लेंस है, लेकिन इसका अपर्चर जो है थ्री पॉइंट फोर है, वो एक थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट हो जाता है। अपर्चर और छोटा रहता तो और बेटर होता है, जैसे कि हम लोग को एप्पल में मिल जाता है। सैमसंग का तो 50 मेगापिक्सल का कैमरा है, लेकिन एप्पल में भाई 12 मेगापिक्सल का ही कैमरा है, लेकिन 2.8 अपर्चर है इसका, 5x optical zoom है। और तीनों के जो टेलीफोटो लेंस है मतलब उसमें भी आपको ओ मिल जाता है। मतलब अल्ट्रा वाइड को छोड़ के बाकी सारे रियर कैमरास में आपको सभी फोन्स में ओ का सपोर्ट है।
तो अगर मैक्रो का बात करेंगे, यहाँ पे टेलीफोटो लेंस जो है वीवो में है और मैक्रो भी शूट कर सकता है वो अल्ट्रा वाइड पे, लेकिन टेलीफोटो जो है बेस्ट होता है मैक्रो शूट करने के लिए। बाकी दोनों फ़ोन्स जो है वहाँ पे मैक्रो जो है अल्ट्रा वाइड पे शूट करता है, तो इस जगह क्लियरली हम वीवो को चूज़ करेंगे। वीवो जो है टेलीफोटो में एक और एडवांटेज देता है, जो फोर पॉइंट थ्री एक्स का टेलीफोटो है, बाकी दोनों का फाइव एक्स का फोटोज देख रहे हो, उससे कहीं ज़्यादा कॉन्ट्रास्टी और बेटर फोटोज़ दे पाता है। हमको पर्सनली बोले तो जितने लोगों को दिखाए हैं वो यही बोले कि वीवो का फोटोज़ जो है टेलीफोटो में डेफिनेटली बेटर है, भले ही उसका एक्सपोजर थोड़ा सा गड़बड़ था, कलर्स लो लाइट में हमको पसंद नहीं आया वीवो का। आप यहाँ पे भी जाइस मोड यूज़ करो, बेटर रहेगा, लेकिन शार्पनेस डिटेलिंग जो है बहुत बढ़िया है बाकी दोनों फ़ोन से कंपेयर करें तो। इस मामले में सैमसंग भी काफ़ी अच्छा काम किया है, लेकिन सबसे ज़्यादा स्ट्रगल जो करता है वो है एप्पल। यहाँ से एप्पल का स्ट्रगल स्टार्ट होता है। इससे ऊपर जैसे कि आप टेन एक्स पे जाओगे तो यहाँ पे भी वीवो जो है बाकी दोनों फ़ोन से बेहतर काम करता है। सेकंड पे यहाँ पे भी हम बोलेंगे कि सैमसंग ही है, लेकिन एप्पल भाई यहाँ पे एप्पल को ऑप्टिमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि भाई आज के टाइम में जूम भी काफ़ी मायने रखता है, बहुत लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे कि ये मैक्सिमम जूम लेवल है ट्वेंटी फाइव एक्स का, यहाँ पे एप्पल का फोटो कहीं से भी एकदम लग ही नहीं रहा है कि एप्पल का फोटोज़ है। फोटो में नॉइज़ है, डिटेल बिल्कुल नहीं है। और एक्स हंड्रेड प्रो आप देखो कितना तगड़ा रिजल्ट देता है। मून के शॉट में हमको सैमसंग बेहतर लगा, एप्पल में तो भाई पूछो ही मत, मून ले ही नहीं पाता है वो। तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि भाई सैमसंग जो है मून शॉट्स के लिए बेहतर है, लेकिन अगर आप मैक्सिमम जूम तक जाओगे तो वहाँ पे हमको थोड़ा सा ऐसा लगा कि वीवो जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला यूज़ करके कुछ कार्टून ही बना दिया है। यहाँ पे हमको सैमसंग अच्छा लगा, लेकिन टेक्सटिंग में हमको यहाँ पे वीवो फिर से बाहर वापस से बोल सकते हैं कि ज़्यादा बेहतर काम करता हुआ दिखा। तो वीवो प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है।
तो अगर पोर्ट्रेट मोड का बात करेंगे तो यहाँ पे वीवो में पांच लेंसेज है, जाइस के काफ़ी सारे फिल्टर्स हैं, अलग अलग लेंस का ऑप्शंस मिल जाता है। वहीं सैमसंग में भी चार लेंसेज आपको मिल जाता है, one X, two X, three X, five X. Apple में भी आपको वन एक्स, टू एक्स और फाइव एक्स, इसमें से दो ही मेनली ऑप्टिकल है, वन एक्स और फाइव एक्स। सैमसंग में आपको तीन ऑप्टिकल है, वन एक्स, थ्री एक्स और फाइव एक्स। और वीवो में भी दो ही ऑप्टिकल है, एक ट्वेंटी फोर और एक हंड्रेड एम एम।
तो अगर पोर्ट्रेट शॉट्स का बात करेंगे तो यहाँ पे हम वीवो और सैमसंग को ज़्यादा प्रेफर करेंगे। वीवो थोड़ा सा ब्राइट करता है, फेस चिकना करता है, सैमसंग जो है नेचुरल साइड में रखता है, और एप्पल जो है वो भी काफ़ी बढ़िया, मतलब नेचुरल एकदम हंड्रेड परसेंट आपको नेचुरल कलर्स चाहिए तो हम बोलेंगे कि एप्पल थोड़ा सा ठीक है, बट वही है कि फ्लेयर्स और शैडोज़ में नॉइज़ वगैरह जो आपको हर सिचुएशन में एप्पल में दिख जाएगा। मैक्सिमम फोटोज़ में शैडो में आपको नॉइज़ दिख जाएगा। एप्पल जो है थोड़ा सा शैडोज़ को बूस्ट करने के चक्कर में ज़्यादा रहता है। लो लाइट में भाई क्लियरली वीवो जो है बेहतर काम करता है। फ्लैश के साथ सैमसंग हमको बेहतर लगा यहाँ पे, वीवो हमको यहाँ पे उतना अच्छा नहीं लगा। और सैमसंग में एक और एडवांटेज है कि आप थ्री एक्स पे पोर्ट्रेट शॉट्स ले सकते हो, बाकी दोनों फ़ोन्स में ये फीचर अलग से टेलीफोटो लेंस है नहीं। तो यहाँ पे अगर हम लोग टू एक्स पे जाएँ, मतलब जो कि डिजिटली जूम है, तो वहाँ पे आप देख सकते हो कि वीवो काफ़ी शार्प है, सैमसंग कहीं कहीं पे यहाँ पे सॉफ्ट करता है फोटोज़ को, लेकिन एप्पल भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट दे पाता है। तो प्राइस के हिसाब से हम एप्पल से और एक्सपेक्ट किए थे, खासकर लो लाइट वाले फोटोज़ में। यहाँ पे सैमसंग को और वीवो को बीट कर पाना एप्पल के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था। तो अगर टेलीफोटो पोर्ट्रेट्स में और ऊपर जाएंगे तो 85 mm मतलब कि 4.3x पे वीवो ले सकता है। सैमसंग जो है 3x पे यहाँ पे देख रहे हो आप, और एप्पल में बस वही 5x का ऑप्शन है। तो डिफरेंट डिफरेंट फोकल लेंथ है, बस आप वो देख सकते हो यहाँ पे। कलर साइंस वैसा ही है जैसा कि आ, मतलब नॉर्मली बाकी फोटोज़ में था। लो लाइट में ऑलमोस्ट हर जगह पे वीवो जो है बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है। सैमसंग भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्म किया यहाँ पे थ्री के हिसाब से हम बोलेंगे तो। एप्पल जो है यहाँ पे लो लाइट में तो बिल्कुल भी नहीं, और कलर्स आप देख सकते हो ब्लू स्टोन एप्पल में काफ़ी ज़्यादा। ये सब चीज़ जो है थोड़ा सा हमको लगा कि एप्पल को और बेहतर करना पड़ेगा आज के कंपटीशन में। एक्सपोजर हैंडलिंग में यहाँ पे थोड़ा सा वीवो स्ट्रगल करता है, यहाँ पे सैमसंग और एप्पल जो है सबसे ज़्यादा बेटर एक्सपोजर वगैरह हैंडल करता है। एज सिलेक्शन किसी भी फ़ोन में कोई भी इशू नहीं है। हमको थोड़ा सा लगा कि एप्पल में कहीं कहीं पे एक दो जगह प्रॉब्लम हुआ, सैमसंग में भी वीवो जो है बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है। और ये है तीनों फ़ोन्स का maximum telephoto portrait shots, five X five X Samsung और एप्पल में, और वीवो में जो है यहाँ पे हंड्रेड एम एम मतलब फोर पॉइंट थ्री एक्स। और भाई लो लाइट से लेके ऑलमोस्ट हर जगह पे वीवो जो है बहुत बढ़िया परफॉर्म करता है। एप्पल जो है लो लाइट के लिए बिल्कुल भी हम कभी रिकमेंड नहीं करेंगे, डे टाइम में आप ले भी सकते हो, लेकिन लो लाइट के हिसाब से हम ओवरऑल देखेंगे तो भाई यही बोलेंगे कि भाई आपके लिए जो बेस्ट ऑप्शन है वो वीवो है। तो वीवो के साथ एक एडवांटेज है जो कि एप्पल और सैमसंग में भी नहीं है कि भाई इसमें जाइस के जो डिफरेंट बोके मोड है, जिसमें आप बैकग्राउंड का जो बोके कैसा होता है वो आप कंट्रोल कर सकते हो, कितना ज़्यादा रखना है वो भी आप कंट्रोल कर सकते हो। तो ये फीचर जो है सिर्फ और सिर्फ वीवो में आपको मिलेगा।
तो अगर फ्रंट कैमरा का बात करें तो वीवो में मिलता है सबसे हाईएस्ट रिजोल्यूशन 32 मेगापिक्सल का, और ये अल्ट्रा वाइड फ्रंट कैमरा है एफ टू पॉइंट जीरो अपर्चर के साथ, लेकिन इसमें ऑटो फोकस का सपोर्ट हमको कहीं दिखा नहीं है। सैमसंग में वही सेम 23 अल्ट्रा वाला 12 मेगापिक्सल वाला एफ टू पॉइंट टू अपर्चर वाला ऑटो फोकस लेंस मिल जाता है फ्रंट में, लेकिन वही एप्पल में आपको एफ वन पॉइंट नाइन वाला 12 मेगापिक्सल लेंस मिलता है, जिसका सेंसर साइज भी अच्छा है एंड फ्रंट में आपको लार्जर अपर्चर भी मिल जाता है।
तो अगर फ्रंट कैमरा के फ़ोटोज़ में देखोगे तो सबसे पहला चीज़ आपको वीवो का जो फोटोज़ है कॉन्ट्रास्टी और ज़्यादा वाइडर दिखेगा। सैमसंग नेचुरल साइड में है, एप्पल भी नेचुरल साइड में रखने की कोशिश करता है। जैसा वेदर था उस हिसाब से कभी-कभी हमको लगा कि एप्पल जो है वॉश्ड आउट कर रहा है, लेकिन एप्पल का कलर्स जो है थोड़ा नेचुरल साइड में है। सैमसंग हमको यहाँ पे कलर्स के मामले में सबसे बेस्ट लगा, डायनेमिक रेंज में एप्पल जो है बेस्ट था, लेकिन ओवरऑल हम लो लाइट का अगर फोटोज़ मिला दें यहाँ पे तो भाई यहाँ पे वीवो जो है बहुत ही शार्प और डिटेल, मतलब फेस तो चिकना करता है उतना नहीं है, बट आपको सबसे बेहतर जो रिजल्ट है जो मैक्सिमम लोगों को पसंद आता है उस चीज़ का बात कर रहे हैं तो वहाँ पे वीवो आपको पसंद आएगा सबसे ज़्यादा फ्रंट कैमरा के मामले में। इवन जो फ्रंट कैमरा में पोर्ट्रेट मोड हम लोगों ने ट्राई किया, वहाँ पे मल्टीपल लोगों को हैंडल करने का चीज़ हो या फिर वाइडर व्यू हो या फिर कुछ भी हो, तो वहाँ पे हमको वीवो काफ़ी बढ़िया लगा। मतलब ये चीज़ कैमरा जो है सिर्फ फोर के नहीं रिकॉर्ड कर सकता, लेकिन फोटोज़ का क्वालिटी बहुत बढ़िया देता है। सैमसंग भी पहले से काफ़ी ज़्यादा अच्छा फोटोज़ देने लगा है। एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा का ही सेंसर यूज्ड है, लेकिन काफ़ी अच्छा दे रहा है। यहाँ पे काम करने का ज़रूरत है तो डेफिनेटली बोलेंगे कि एप्पल को भाई लो लाइट में इतना गंदा परफॉर्मेंस भाई अच्छा अच्छा फ़ोन्स मतलब इतना प्राइस में महंगा फ़ोन होने के बाद भी अगर आप ऐसा फ़ोटोज़ देते हो तो भाई डेफिनेटली बोलेंगे कि भाई बहुत इंप्रूवमेंट का ज़रूरत है। इवन जो फ्लैश के साथ फ़ोटोज़ था उसमें हमको सैमसंग जो है सबसे बेस्ट लगा।
तो आप सैमसंग ए आई का ये वाला फीचर देखो, जैसे हमने ये फोटो क्लिक किया भाई, यहाँ पे हम होम स्क्रीन पे थोड़ा देर होल्ड करते हैं और उसके बाद हम इसके चारों तरफ ड्रॉ किए और यहाँ पे ये सर्च करेगा, बता देगा क्या है। और इतना तक कि ये लेंस भी बता दिया भाई कि कौन सा लेंस लगा हुआ है इसमें। कैमरा भी सोनी का है तो वो सोनी का सारा कुछ बता दिया। तो ये फीचर जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाला है। सैमसंग का एक बहुत बड़ा एडवांटेज है ये एस पेन, भाई इससे आप सारा कंट्रोल कर सकते हो। अगर आपको फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करना है तो यहाँ पे आप प्रेस करके फ़ोटोज़ वगैरह भी क्लिक कर सकते हो। डबल प्रेस किया मैंने तो कैमरा स्विच हो गया, तो इसके थ्रू भी आप फ़ोटोज़ ले सकते हो। फिर हैंड गेस्चर का ऑप्शन है, जैसे हाथ आप दिखाओ और उसके बाद ये फ़ोटोज़ क्लिक कर लेगा। तो ये सब फीचर जो है सैमसंग को काफ़ी नेक्स्ट लेवल लेके जाता है। तो पेन का ये भी फीचर है कि जैसे कि आप पेन को होल्ड करोगे, प्रेस करोगे एंड ऐसे राउंड घुमाओगे तो ये जूम होता है। ये देख सकते हो आप कि ऐसे जूम हो रहा है ये। तो ये आप वायरलेसली इसको कंट्रोल कर सकते हो, जूम इन जूम आउट करने के लिए, फ़ोटोज़ क्लिक करना है उसके लिए, या फिर कैमरा रिवर्स करना है उसके लिए। वीडियो सेटिंग का बात करेंगे तो हम लोग को वीवो एट के देता है प्राइमरी कैमरा में, फोर के सिक्सटी एफ एस रियर के सारे कैमराज में देता है। सैमसंग जो है वो भी एट के देता है, वन एक्स और फाइव एक्स दोनों पे एट के है और फोर के सिक्सटी एफ एस आपको सारे कैमराज में है। एप्पल में भी आपको सारे कैमराज में फोर के सिक्सटी एफ एस का सपोर्ट है। यहाँ पर सुपर स्टीडी मोड है सारे फ़ोन्स में हायर स्टेबलाइजेशन के लिए। तो अगर एक्स्ट्रा फीचर्स का बात करेंगे तो प्रो मोड जो है वीवो में है और सैमसंग में है। प्रो मोड जो वीवो का है वो बारह हज़ार आठ सौ I S O primary camera में दे देता है। रॉ का सपोर्ट आपको सारे फ़ोन्स में मिल जाएगा। प्रो वीडियो कंट्रोल्स का हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा ऑप्शन भाई हम लोग को सैमसंग में है। यहाँ इस जगह पे टैप करेंगे तो ultra H D one twenty F P S तक अल्ट्रा वाइड और वाइड एंगल पर आप शूट कर सकते हो। बाकी सारे फ़ोन्स में फोर के सिक्सटी एफ पी एस है, एट के है, ten eighty P two forty F P S का ऑप्शन है वीवो में। एप्पल में कोई भी प्रो मोड का कंट्रोल्स वगैरह नहीं मिलता है। और यहाँ पे एक और फ़ायदा है सैमसंग में कि आप माइक्स को चेंज कर सकते हो, फ्रंट माइक, रियर माइक या ओमनी माइक, मतलब चारों तरीके चारों तरफ का रिकॉर्डिंग करेगा तो उसके लिए कंट्रोल्स वगैरह दिया गया। तो डेफिनेटली इस जगह पे हम सैमसंग और प्रो मोड में चूज़ करेंगे। तो अगर स्लो मोशन का बात करेंगे तो सैमसंग में जो एक एडवांटेज है वो है भाई हम लोग को ultra H D one twenty F P S का स्लो मोशन, मतलब फोर के one twenty F P S का। वहीं एप्पल में जो एडवांटेज है कि वो अल्ट्रा वाइड फाइव एक्स और वन एक्स सब पे टू फोर्टी एफ पी एस पे स्लो मोशन रिकॉर्ड कर सकता है। तो अगर आपको टाइम लैप्स शूट करना है तो सारा फ़ोन फोर के सपोर्ट करता है। वीवो जो है फ्रंट कैमरा में टाइम लैप्स नहीं देगा, अल्ट्रा वाइड वन एक्स का सपोर्ट है और सैमसंग में भी अल्ट्रा वाइड वन एक्स और थ्री एक्स का सपोर्ट है। लेकिन एप्पल में अगर आप देखोगे तो ultra wide one X five X front camera सबका सपोर्ट मिल जाता है। और इसके अलावा वीवो में लॉन्ग एक्सपोजर मोड और astro mode, landscape architect mode, कुछ कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स में आपको ये सब मिल जाएगा। सैमसंग में जो है एक्सपर्ट रॉ है जो कि सबसे हाईएस्ट क्वालिटी का रॉ फोटोज़ आपको क्लिक कर सकता है। डुअल रिकॉर्डिंग मतलब फ्रंट रियर और रियर का दोनों कैमराज एक साथ, ये सब और फीचर मिल जाता है। वैसे अगर एडिटिंग सॉफ्टवेयर का बात करोगे तो वीवो में हम लोग को सिनेमेटिक मोड एडिट करने का ऑप्शन है, लट्स वगैरह आप ऐड कर सकते हो, यहाँ पे फोकस कंट्रोल कर सकते हो, ब्लर वगैरह को कंट्रोल कर सकते हो, क्लिक करने के बाद ब्लर कितना रखना है उसको भी आप कंट्रोल कर सकते हो।
हम लोग को सैमसंग में जो है नया एआई फीचर्स आया है, जिसमें कि आप किसी भी सब्जेक्ट को टैप करो, कहीं भी मूव कर दो तो ये सब फीचर मिल जाता है। एप्पल में भी सिनेमेटिक वीडियो का कंट्रोल्स मिल जाता है, जिसमें आपको ब्लर वगैरह कैसे क्या रखना है उसका भी कंट्रोल्स वगैरह मिल जाएगा, किस पे फोकस करना है ये सब फीचर मिल जाएगा।
तो अगर फोर के सिक्सटी एफ पी एस का बात करेंगे तो कैमरास तो सब में स्विच हो जाता है, लेकिन भाई यहाँ पे यहाँ पे एक चीज़ तो कह सकते हो कि भाई एप्पल को बीट कर पाना भाई अब आज के टाइम में बहुत ही इम्पॉसिबल है। क्या क्वालिटी मतलब निकल के आता है। सैमसंग काफ़ी क्लोज जा चुका है उसके, वीवो को अभी भी बहुत काम करना बाकी है, लेकिन हाँ जिस प्राइस पे उसके हिसाब से ठीक है, आपको साइड रख सकते हैं। क्वालिटी के मामले में एक ही चीज़ वीवो में अच्छा लगा कि बड़ा सेंसर है, तो जिसकी वजह से नेचुरल बैकग्राउंड ब्लर जो है वो काम करता है। ऑटो फोकसिंग में कहीं पे भी कोई इशू हमको ह्यूमन सब्जेक्ट में तो कहीं पे भी आज अभी तक किसी फ़ोन में दिखा नहीं है। तो यहाँ पे एक चीज़ अच्छा है कि भाई आप अल्ट्रा वाइड पे सब पे स्विच कर सकते हो, सारे फ़ोन्स में आप फोर के सिक्सटी एफ एस पे कैमरा स्विच करने का ऑप्शन है। बस वीवो में यह है कि आपका वाइडर व्यू थोड़ा सा कम है, सबसे ज़्यादा वाइडर व्यू आपको एप्पल देता है, बीच में आपको सैमसंग है, सैमसंग का भी वाइडर व्यू जो है वीवो से ज़्यादा है, एप्पल से कम है, कुछ इस तरीके का आप कर सकते हो। क्वालिटी के मामले में सैमसंग भी बहुत बढ़िया इंप्रूव कर चुका है। और अगर टेलीफोटो का बात करें, सैमसंग में आपको थ्री एक्स मिलता है और फाइव एक्स दोनों मिल जाता है, वीवो में हम लोग को फोर पॉइंट थ्री एक्स मिलता है और एप्पल में जो है सिर्फ फाइव एक्स मिलता है। वैसे सैमसंग का बता दें कि प्री रिलीज सॉफ्टवेयर के चलते यहाँ पे थोड़ा सा एक्सपोजर हैंडलिंग जो है सैमसंग का थोड़ा सा गड़बड़ है, लेकिन हाँ आई होप कि अपडेट में वो फिक्स हो जाएगा। क्वालिटी के मामले में तीनों ही फ़ोन बहुत बढ़िया है, शार्प और डिटेल्ड है। यहाँ पे एक चीज़ तो और बोल सकते हैं कि स्टेबलाइजेशन भी काफ़ी बढ़िया हो चुका है तीनों फ़ोन में, ओ I S सब में मिल जाता है, काम अच्छा करता है। लेकिन थोड़ा सा हमको ऐसा फील हुआ कि शार्पनेस के मामले में सैमसंग कभी-कभी हमको ज़्यादा शार्प और डिटेल्ड वीडियो देता हुआ दिख रहा था। वहीं अगर लो लाइट का बात करें तो यहाँ पे एप्पल का एक्सपोजर हैंडलिंग देखो कितना तगड़ा है। सैमसंग में आपको शैडोज़ में थोड़ा सा ग्रीन नॉइज़ आपको दिखेगा अभी। और शार्पनेस डिटेलिंग के मामले में हम ये बोल सकते हैं कि आप वीवो को चूज़ कर सकते हो, लेकिन सिर्फ लो लाइट में, दिन में नहीं। लो लाइट में आपको जो बड़ा सेंसर है उसका एडवांटेज क्लियरली वीवो में ये चीज़ दिख, दिखता है। एक्सपोजर हैंडलिंग देखो आपका, अगर जूम करके हम दिखाएं थोड़ा सा तो एक्सपोजर हैंडलिंग के मामले में एप्पल जो है कितना तगड़ा काम करता है। थोड़ा सा एक्सपोजर हैंडलिंग सैमसंग भी अच्छा करता है, बट शार्पनेस डिटेलिंग अभी भी आपको सब जगह पे यही है कि वीवो का सबसे बेस्ट लगेगा। इवन अल्ट्रा वाइड पे स्विच करने के बाद आप लाइट्स देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से लाइट जो है एक्सपोजर हैंडल किया है एप्पल ने। तो ये सब चीज़ बाकी दोनों फ़ोन्स में उतना बढ़िया नहीं है। तो अभी भी भाई एक चीज़ तो बोलना पड़ेगा कि क्वालिटी भले ही उतना बढ़िया नहीं हो है, लेकिन एक्सपोजर हैंडलिंग से लेके सब कुछ एप्पल का बहुत ही बढ़िया हो चुका है। लो लाइट में भी बहुत बढ़िया हो चुका है। बस एप्पल अगर वन इंच का सेंसर यूज़ कर लेगा तब तो फिर गर्दा उड़ा देगा, यही बोल सकते हैं।
फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे अगर आप रिकॉर्ड कर रहे हो तो एक फीचर दिखाते हैं जो कि वीवो में भी है, लेकिन वो ten eighty P sixty F P S पे काम करता है। ये फीचर रिकॉर्डिंग करते करते आप उसका रिवर्स कर सकते हो, कैमरा स्विच कर सकते हो। ये फीचर वीवो में भी काम करेगा but ten eighty P sixty F P S पे, क्योंकि उसका फ्रंट कैमरा भाई ten eighty P sixty F P S से ऊपर नहीं जाता।
तो जैसे कि आप अगर ब्लॉगिंग वगैरह करते हो, जैसे कि हम अभी आए हुए हैं बिहार म्यूज़ियम, ये बिहार है कि patna म्यूज़ियम है? This is Bihar museum. तो यहाँ पे आने के बाद ऐसा कुछ आप वीडियो बना सकते हो, वो भी 4K में, जिसमें आपका फ्रंट कैमरा भी ऑन है, रियर कैमरा भी ऑन है, और इसको आप स्विच भी कर सकते हो कुछ इस तरीके से शिफ्ट करके। तो भाई ये अब 4K में रिकॉर्ड होगा, ब्लॉगर्स के लिए, मतलब मेरे जैसे लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है ये। और रियर कैमरा से कि पीछे का ऑडियो जो है आपको कैसा मिलने वाला है, हम स्विच करते रहेंगे सारी फ़ोन में, ऊपर आइकन आते चला जाएगा जिस भी फ़ोन से आपका ऑडियो वगैरह आ रहा है। ये वन एक्स पे है और जूम करने पे भी माइक जो है सारे फ़ोन में जूम माइक दिया हुआ है, तो जूम करने पे किसका माइक कैसा काम करता है उसके लिए भी हम थोड़ा पीछे चले आते हैं। वीवो का 4.3x में हम रिकॉर्ड कर लेते हैं, सैमसंग के 5x पे और एप्पल के 5x पे। तो अभी जो आप वीडियो देख रहे हो ये सारे ही टेलीफोटो लेंस पे रिकॉर्ड हो रहा है, जो मैक्सिमम जूम लेवल है उस पर। और इस जगह पे आप ऑडियो भी सुन सकते हो कि किस फोन से कैसा ऑडियो आ रहा है। जो अभी आप ऑडियो सुन रहे हो वो VIVO X100 Pro से रिकॉर्ड हो रहा है, और अब जो आप ऑडियो सुन रहे हो वो Samsung S24 Ultra पे रिकॉर्ड हो रहा है, और अब जो आप ऑडियो सुन रहे हो वो है iPhone 15 Pro Max का। आप बताओ कमेंट करके आपको किसका ऑडियो जो है सबसे बेस्ट लगा। तो ये वीडियो आप देख रहे हो फ्रंट कैमरा में 4K 60 FPS पे सैमसंग और एप्पल में, और ten eighty P sixty F P S में भाई वीवो में। I don't know, Vivo X series का फ़ोन बनाती है, इतना प्रीमियम फ़ोन है, and still why not 4K। And I think हमने थोड़ा कोशिश भी किया पूछने का, बट हम लोग को यही मिला है सोर्स कि कोई अपडेट वगैरह ऐसा कुछ आने वाला नहीं है जिससे कि आपको 4K 60 F P S का सपोर्ट मिलेगा। बट स्टेबलाइजेशन और वाइडर व्यू अगर बात करें तो वो एप्पल में सेकंड पे है, और सबसे ज़्यादा वाइडर व्यू जो है हम लोग को वीवो में ही मिल जाता है, काफ़ी ज़्यादा वाइड आपको मिल जाएगा। यहाँ पे कुछ वैसा ब्राइट लाइट नहीं है, सनलाइट नहीं है, तो कुछ वैसा जज नहीं कर सकते। लेकिन डिस्प्ले में देख के एक चीज़ तो बहुत अच्छा बोल सकते हैं कि सैमसंग इस चीज़ में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट किया है पहले के कंपैरिजन। सेम कैमरा है बट स्टिल मतलब किया है इंप्रूवमेंट वगैरह, और कुछ होता है तो आपको वॉइस ओवर में ज़रूर डाल देंगे। तो ये फ्रंट कैमरा का वीडियो आप देख रहे हो लो लाइट में अगेन, और डिस्प्ले में देख के एक चीज़ तो हम बोल सकते हैं कि भाई वीवो यहाँ पे परफॉर्म बहुत अच्छा कर रहा है। डिस्प्ले में काफ़ी कम नॉइज़ लेवल वगैरह सारा कुछ दिख रहा है, और सैमसंग में भी काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ है। लास्ट टाइम भी हम लोगों ने जो डिटेल्ड रिव्यू किया था उसमें भी देखा था कि नॉइज़ यहाँ पे बहुत कम आता है, बट है। बाकी तीनों फ़ोन्स के कंपेयर करें तो यहाँ पे हमको वीवो में सबसे कम नॉइज़ दिख रहा है। हाँ, आईफोन में भी आपको नॉइज़ लेवल थोड़ा सा कम है। अगर डिस्प्ले में कुछ और रखता है, कुछ ऐसा कुछ होगा तो आपको ज़रूर बताएंगे। तो ये फ्रंट कैमरा का वीडियो है विथ लाइट, लो लाइट में थोड़ा सा, और ये एकदम अगेंस्ट द लाइट कुछ हो तो ऐसे सिचुएशन में।
तो अगर आप स्लो मोशन रिकॉर्ड करते हो तो ten eighty P two forty F P S का स्लो मोशन आप देख रहे हो। सैमसंग और एप्पल आपका ऑडियो भी रिकॉर्ड करता है। वीवो का क्वालिटी हमको यहाँ पे बिल्कुल भी उतना अच्छा नहीं लगा, शार्पनेस नहीं है। क्वालिटी के मामले में सिर्फ सैमसंग और एप्पल ही बढ़िया है। वैसे एप्पल में तो बस सारे कैमराज में आप रिकॉर्ड कर सकते हो स्लो मोशन वगैरह। सैमसंग में एडवांटेज है कि आप सुपर स्लो मोशन भी रिकॉर्ड कर सकते हो। तो क्वालिटी के मामले में सिर्फ एप्पल और सैमसंग ही आपके लिए बेहतर है स्लो मोशन। और अगर सिनेमेटिक मोड या पोर्ट्रेट मोड का बात करेंगे तो यहाँ पे वीवो और एप्पल में जो है आपको एक एडवांटेज है कि भाई आप उसमें स्विच कर सकते हो दो पर्सन अगर आपको है तो। वैसे ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल कुछ है नहीं। आ, उस जगह पे भाई बोलेंगे कि तीनों का फ़ोन का क्वालिटी जो है सिमिलर जैसा है, फोर के में तीनों फ़ोन रिकॉर्ड कर सकता है।
और ये है एक एडवांटेज आपको मिलता है वीवो के साथ कि भाई आप टेलीफोटो लेंस से भी शूट कर सकते हो, बाकी दोनों फ़ोन में डिजिटली जूम करता है। पहले के सैमसंग के एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा में हम लोग थ्री एक्स पे पोर्ट्रेट वीडियो रिकॉर्ड कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे डिजिटली ये कर दिया गया, ऑप्टिकल नहीं है। और एप्पल का भी क्वालिटी ठीक ठाक है, लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे तो भाई हम डेफिनेटली बोलेंगे कि सिनेमेटिक मोड के लिए आपके बेस्ट बेस्ट ऑप्शन जो है वो वीवो है।
तो एंड में अगर बैटरी देखें तो भाई यहाँ पे एप्पल और सैमसंग जो है अराउंड 50 परसेंट के अप्रॉक्स में आ चुका है और सैमसंग जो है सबसे ज़्यादा यूज़ हुआ है भाई। इसमें हम लोग काफ़ी कुछ और भी एक्सप्लोर कर रहे थे तो थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ हुआ है। लेकिन भाई आप वीवो का बैटरी देखो, बड़ा बैटरी है, 78% अभी भी बैटरी इसमें बचा हुआ है। तो कहीं ना कहीं हम बोलेंगे कि वीवो जो है बड़ा बैटरी नहीं, काम भी करता है थोड़ा, तो डेफिनेटली बैटरी के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन आपका वीवो है। तो भाई एक चीज़ तो हम डेफिनेटली बोलेंगे कि वीवो जो है अपने प्राइस पॉइंट पे जो है सबसे बेस्ट फ़ोन में से, मतलब इतने बड़े बड़े फ़ोन को टक्कर दे पा रहा है, तो ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट हो जाता है। Samsung S24 Ultra का बात करें तो अभी इसमें प्री रिलीज सॉफ्टवेयर है, बट स्टिल बहुत ही तगड़ा रिजल्ट देता है भाई, ए आई वगैरह सब कुछ दे दिया गया है और four K one twenty F P S तक का वीडियो रिकॉर्ड करने वाला इंडिया में इकलौता फ़ोन आप कह सकते हो। वैसे नथिंग फ़ोन टू भी आपको रिकॉर्ड करता है, ये चीज़ ध्यान रखना है। लेकिन भाई एप्पल एप्पल तो भाई वीडियो के लिए अभी भी बेस्ट आप बोल सकते हो। तो एंड में हम यही चीज़ बोल सकते हैं, तीनों अपनी अपनी जगह बेस्ट है, लेकिन प्राइस वाइज हम एक्स हंड्रेड प्रो और एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा को ही चूज़ करेंगे। एप्पल अपने प्राइस के हिसाब से उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करता है, खासकर फोटोज़ में। तो गर्दा यहाँ पे सैमसंग और वीवो उड़ाता है, आप भी उड़ाइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।